हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सब दोस्तों? होली आ रही है। होली यानी खुशियों का पर्व, रंगों का पर्व और रंगों से सरे सरोबार कर हमारे तन मन को खुशियां प्रदान करने का पर्व। और ये पावन पर्व होलिका की अग्नि से भगवान श्री विष्णु द्वारा भक्त प्रहलाद की रक्षा के स्वरूप में मनाया जाता है। ऐसी मान्यता है कि इस दिन कामदेव का पुनर्जन्म भी हुआ था और कहते हैं कि इस दिन ही भगवान श्री कृष्ण ने पूतना का वध कर पृथ्वी लोक को उसके आतंक से बचाया था। दोस्तों, महान रात्रि है, महान निशा है, तंत्र की रात्रि है और फागुन माह की पूर्णिमा को मनाया जाता है। और होली से एक दिन पहले पूर्व रात्रि में होलिका दहन होता है और अगले दिन धुलेंडी मनाई जाती है। इस दिन, इस साल, इस बार 2022 में होलिका दहन कब है, क्या सही मुहूर्त है और भद्रा काल कब है, क्योंकि भद्रा मुख और भद्रा पूछ देखे बिना होलिका दहन नहीं किए जाते। ये सभी चीज़ें हम आज बात करेंगे दोस्तों और साथ ही साथ जानेंगे कि होलाष्टक लग चुका है तो 16 संस्कारों पर भी रोक लग गई है, शादी विवाह पर रोक लग गई है और फागुन माह के शुक्ल पक्ष की अष्टमी से लेकर पूर्णिमा तक यानी आठ दिनों का होलाष्टक लग जाता है। और यही वो समय था जब श्री हरि भगवान विष्णु के परम भक्त प्रहलाद को बंदी बना करके कड़ी यातनाएं उसे दी गई थी। अतः इस दौरान दौरान कहा जाता है कि सभी ग्रह बहुत ही उग्र अवस्था में होते हैं, जैसे अष्टमी को चंद्रमा, नवमी को सूर्य, दशमी को शनि, एकादशी को शुक्र, द्वादशी को गुरु, त्रयोदशी को बुध, चतुर्दशी को मंगल और पूर्णिमा को राहु उग्र स्वभाव में होते हैं। और इन ग्रहों के उग्र होने के कारण मनुष्य के निर्णय की क्षमता कमज़ोर हो जाती है, जिसके कारण वो गलत निर्णय लेने लगता है और हानि की आशंका बढ़ती है। इसलिए इस दौरान कोई भी शुभ काम आपको बिल्कुल नहीं करने चाहिए। साथ ही साथ होलिका दहन का शुभ मुहूर्त में आपको होलिका दहन करना चाहिए। इस बार 17 मार्च गुरुवार को होलिका दहन करी जाएगी, जिसे छोटी होली के नाम से भी कहते हैं। पूर्णिमा तिथि का प्रारंभ आपका 17 मार्च को दोपहर एक बजकर उनतीस मिनट से हो रहा है और 18 मार्च को दोपहर को बारह बजकर फोर्टी सिक्स मिनट तक रहने वाला है। यानी दहन आपका 17 मार्च को ही होगा। भद्रा रहित शुभ मुहूर्त में करना चाहिए और 17 मार्च को दोपहर डेढ़ बजे से भद्रा लग जाएगी, जो कि रात को एक बजकर तेरह मिनट तक रहने वाली है। भद्रा काल में होलिका दहन निषेध माना गया है और होलिका दहन का मुख्य काल प्रदोष काल माना गया है। तो 17 मार्च को कन्या राशि का चंद्रमा और पृथ्वी लोक की भद्रा है जो अशुभ है, और भद्रा यदि निशित काल के बाद रहे तो भद्रा का मुख त्याग करके दहन किया जा सकता है। तो भद्रा निशित काल तक रात्रि एक बजकर तेरह मिनट तक है। ऐसी स्थिति में दो विकल्प आ रहे। पहला, भद्रा समाप्त होने पर आप दहन कर सकते हैं रात को एक बजकर तेरह मिनट पर। दूसरा, भद्रा का मुख छोड़कर पुच्छ काल में आप दहन कर सकते हैं, यानी रात को नौ बजकर पचास मिनट से दस बजकर पंद्रह मिनट तक, यानी सत्तर मिनट का आपके पास समय है। और बेस्ट है कि भद्रा काल के बाद रात को एक बजकर तेरह मिनट के बाद ही होलिका दहन करें तो उचित रहेगा। दोस्तों भद्रा क्या होता है हमेशा बताती हूँ। सातवें करण का नाम पंचांग में विष्टि है और यही भद्रा के नाम से जानी जाती है। शनिदेव की बहन और सूर्य पुत्री मानी जाती है। अत्यंत ही तामसी और क्रोधी देवी है, इसलिए इस दौरान नहीं करते हैं। तो सभी लोग ध्यान रख लें कि आ, कैसे किस प्रकार से आपको दहन करना है। और होलाष्टक लग चुका है तो होलाष्टक में कोई भी शुभ काम ना करें। ज़्यादा से ज़्यादा कष्टों को दूर करने के लिए इस दौरान आपको विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ, दुर्गा सप्तशती का पाठ, रुद्री का पाठ कर सकते, ललिता सहस्त्र नाम का पाठ कर सकते, ये सब विशेष माना गया है। और कहा जाता है होलिका दहन की अग्नि में सारे आपके दुख हो, गम हो, सारी कठिनाइयाँ हो, ये जलकर भस्म हो जाते हैं। अग्नि को विनाशक माना गया, इसे जलकर सब कुछ भस्म हो जाता है। और अग्नि देव प्रसन्न हो तो आप पर शत्रु कभी भी भारी नहीं पड़ते। और इसीलिए होलिका दहन में कुछ विशेष चीज़ें इस अग्नि को अर्पित की जाती है ताकि आपके भी कष्ट दूर हो सके। और इस बार मैं आपको विशेष बताऊंगी कि आप राशि अनुसार होलिका दहन में कुछ खास चीज़ें अर्पित कर सकते हैं जो कि आपके जीवन के लिए बहुत बहुत फ़ायदेमंद होगी। जैसे सबसे पहले बात करेंगे हम मेष राशि वालों की। मेष राशि के जातकों को होलिका दहन की अग्नि में काले तिल एक मुट्ठी डालने चाहिए। इससे एक तो आपकी सेहत की अच्छी बढ़ोतरी रहेगी, परिवार के स्वास्थ्य की बढ़ोतरी रहेगी। और जिन लोगों की राशि मेष है, आप चाहें तो वो एक साबुत नारियल, जिसे जटा वाली नारियल भी कहते हैं, वो घर के मंदिर में लाकर पहले ही रख लीजिए और उस नारियल पर अपनी समस्या बोलते हुए आपको कलावा बांधना है। इसके बाद उस नारियल की रोली, चंदन, चावल, अक्षत आदि से पूजा कीजिए और फिर जब होलिका दहन में जाएंगे तो सात फेरी करके अपने घर के सभी मेंबर्स के ऊपर से वार के उस नारियल को आप होली में डाल दीजिए। आपकी सभी समस्याएं ज़रूर खत्म होंगी। बात कर लेते हैं दोस्तों हम दूसरी राशि यानी वृषभ राशि वालों की। आपको होलिका की अग्नि में मक्के का लावा डालना चाहिए। इससे एक तो जो लोग मैरिड हैं उनका दाम्पत्य जीवन बेहतर होगा, जो लोग प्रेम संबंधों में उनके प्रेम संबंध बेटर होंगे और अपनी अच्छाई के लिए, अपने भविष्य में सभी कामनाओं की पूर्ति के लिए ईश्वर से प्रार्थना करके मक्के के दाने आप अर्पित करें। और विशेष रूप से गुलाबी रंग के एक कपड़े में पूजा की ग्यारह सुपारी आप ले सकते हैं और पांच कौड़ियाँ, और इसकी पोटली बना सकते हैं। कौड़ियाँ महंगी लेने की ज़रूरत नहीं है, अभिमंत्रित कौड़ियाँ बाज़ार से दस दस पैसे एक एक रुपए में सफ़ेद कौड़ियाँ आती है वो ला सकते हैं, उसकी बना लीजिए। फिर इस पोटली पर आपको चंदन का इत्र लगाना है और अपने सिर के ऊपर से सात बार वार करके उल्टी दिशा में होलिका दहन की अग्नि में डालना है। आप देखेंगे रोजगार से अगर जुड़ी दिक्कतें आ रही है, व्यापार में दिक्कतें आ रही है आपको, तो वृषभ राशि वाले आप ये उपाय कीजिए। जो भी फाइनेंशियल दिक्कत आ रही है, नज़र बाधा आ रही है, उसके लिए सबसे सर्वश्रेष्ठ उपाय है।
बात कर लेते हैं दोस्तों मिथुन राशि वालों की। मिथुन राशि होलिका दहन की अग्नि में आपको इस बार गुड़ डालना है। अपनी पूजा की थाली में गुड़ ज़रूर रखें और साथ ही साथ अग्निदेव से अपने रोजगार को ठीक करने के लिए, अपने जीवन में आ रही मुश्किलों को दूर करने के लिए प्रार्थना करें। मिथुन राशि वालों को विशेष रूप से अगर करियर को लेकर के, नौकरी को लेकर, व्यापार को लेकर समस्याएं आ रही है तो आपको भगवान गणेश जी के सामने घी का दीपक जलाइए और 27 मखाने रख दीजिए। तो ताल मखाने होते हैं वो रख दीजिए और फिर इन मखानों को अपनी समस्या बोलते हुए जब आप होलिका दहन की अग्नि में डाले जाएंगे तो 27 ही परिक्रमा करें और 27 मखाने अर्पित करते जाएं हर परिक्रमा पे अपनी समस्या का निवारण के लिए, और ओम नमः शिवाय का जप करते हुए आप अग्नि में डाल सकते हैं। बात करते हैं दोस्तों हम कर्क राशि वालों की। कर्क राशि वाले आपको होलिका में अनाज की बालियां डालनी चाहिए। जौ की बालियां विशेष रूप से इस समय गेहूं की बालियां, जौ की बालियां मिलती है। अपनी मन की बात ईश्वर को बोलें, अपनी समस्याओं के समाधान की प्रार्थना करें और आपके जीवन की तमाम समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए आपको होलिका दहन की अग्नि में 27 दानों को होलिका की अग्नि में डालना चाहिए। चाहे गेहूं ले लीजिए, चाहे चावल ले लीजिए या जौ ले लीजिए, किसी की भी फ्रेश दाने जो बिना आ, बिना उसको हटाए हुए आपको मिलते हैं। अगर नहीं मिले तो आप 27 गेहूं के दाने या 27 चावल के दाने से उपाय कर लीजिए। और गेहूं और चावल के आटे का एक दिया भी आपको बनाना है। इस बार चौमुखा दिया बना लीजिए, पहले ही एक दिन पहले बना लीजिए। और फिर जब आप होलिका दहन से वापस लौट करके आएंगे <clears throat> तो आपको इसमें तिल का तेल डाल करके घर के मुख्य दरवाजे पर जलाकर रखना चाहिए। दोस्तों बात कर लेते हैं हम सिंह राशि वालों की। आपको चंदन की लकड़ी कहीं से प्राप्त हो तो चंदन की लकड़ी इस बार आप अर्पित करें। आपकी नौकरी में सुधार होगा, व्यापार में सुधार होगा, सेहत में सुधार होगा, करियर में सुधार होगा और ईश्वर से प्रार्थना करें कि आपके घर परिवार को सुख समृद्धि प्रदान करें। सिंह राशि वालों को पान के पत्ते पर एक पूजा की सुपारी रख लीजिए, एक बताशा रख लीजिए और घी में डुबोकर दो लौंग रख लीजिए। फिर आप जब होलिका के लिए जाएंगे तो सात बार अपने सिर से वार लीजिए और उसके बाद होलिका की अग्नि में सात फेरी डालने के बाद आप इसे होलिका को अर्पित कर दीजिए। आप देखेंगे बिगड़े से बिगड़े काम होंगे वो भी आपके बनने लगेंगे। दुर्भाग्य आपका वहाँ जलकर खाक हो जाएगा, सौभाग्य का उदय होगा। बात कर लेते हैं हम कन्या राशि वालों की। कन्या राशि के जातकों को होलिका में काले तिल और गुड़ ये अर्पित करने हैं। अपनी सुरक्षा की प्रार्थना करें, अच्छी सेहत की प्रार्थना करें, भगवान से प्रार्थना करें कि आपकी किसी भी प्रकार की बुरी नज़र बाधा है, ग्रह बाधा है, दोष है, किसी भी प्रकार का किया धरा है वो सभी नष्ट हो जाएं। और इसके लिए क्या करेंगे, 22 लौंग और 11 दुर्बा की गांठ, दुर्बा की गांठ आप ग्यारह ग्यारह दुर्बा की एक एक गांठ बना सकते हैं, जितनी आपको मिले दो तीन दुर्बा की भी गांठ जैसी बना लीजिए।
और उसे लेकर के परिवार के सभी सदस्यों और बच्चों से हाथ में लगवाकर मंदिर में गणेश जी के सामने विराजित कर लीजिए। क्या क्या लेंगे? 22 लौंग और 11 दुर्बा की गांठ। और होलिका दहन पर जब जाएंगे तो सभी लोग फेरी लगा करके इसको आप अग्नि में अर्पित कर दीजिए। ऐसा करने से आपके परिवार के सभी सदस्यों का दुर्भाग्य से रक्षा होगी, कष्टों से रक्षा होगी, किसी भी प्रकार का किया धरा होगा उससे रक्षा होगी और बुरी नज़र नहीं लगेगी। बात कर लेते हैं दोस्तों हम तुला राशि वालों की। तुला राशि वाले आपको इस बार पीली सरसों डालनी है होलिका की अग्नि में और बड़े ही चंचल स्वभाव के आप होते हैं। अपने मन को अंकुश में रखने की मनोकामना करें। आपके मन बहुत विचलित चल रहा है कुछ दिनों से, तो उसको कंट्रोल रखने की मनोकामना करें और एक पीपल का पत्ता ले लीजिए और उस पर एक जायफल रख लीजिए, थोड़े से चावल रख लीजिए, थोड़े मिश्री के दाने रख लीजिए। इसे आप अपने पूरे घर में घुमा लीजिए पहले और फिर होलिका की अग्नि में जब जाएंगे होलिका दहन में, वहाँ पर आप इसे डाल दीजिए। ऐसा करने से आपके घर परिवार से जुड़ी सभी समस्याएं दूर होंगी। आपके घर के मुख्य द्वार पर कुमकुम से ओम का चिन्ह बनाएं। ये बहुत, जब आप लौट के आएंगे होलिका दहन से तो लौटने के बाद उसी उसी थाली में से कुमकुम लेकर के आपको अपने मेन गेट पर स्वस्तिक का चिन्ह बनाना चाहिए घर में प्रवेश करने के पहले। बात कर लेते हैं दोस्तों हम वृश्चिक राशि वालों की। आपको थोड़ी सी धान अर्पित करने हैं। आपके जीवन में अभी अच्छा समय नहीं चल रहा है तो समस्याओं को दूर करने के लिए अग्निदेव से आपको प्रार्थना करनी चाहिए और एक पान का पत्ता ले लीजिए, साबुत पत्ता ले लीजिए डंडी सहित, और एक सुपारी रख लीजिए, घी में डुबोए हुए 5 कमलगट्टे के दाने रख लीजिए। इसके बाद 27 बार आपको हनुमान जी का मंत्र ओम हनुमते नमः, ओम हनुमते नमः, ओम हनुमते नमः, इसका जप करना है और जप के बाद सारी चीज़ों को होलिका की अग्नि में आपको अर्पित कर देना है। आप देखेंगे इससे आपके व्यापार में, करियर में, नौकरी में कहीं भी कोई समस्याएं होंगी तो वो दूर हो जाएंगी और आप मालामाल होते हैं। बात कर लेते हैं दोस्तों हम धनु राशि वालों की। आपको मक्के के लावे डालने हैं, अपने परिवार की सुख शांति के लिए प्रार्थना करनी है और अनाज इतना लेना है कि कुल मिलाकर के 7 प्रकार का अनाज ले लीजिए। हो सके तो सात सात प्रकार का ले लीजिए, ज़्यादा नहीं लेना है, सिर्फ एक मुट्ठी हो जाए इतना ले लीजिए 7 प्रकार का। और एक सूखा नारियल जिसको गट कहते हैं वो काट लीजिए और ये अनाज उसमें भर देना है। फिर नारियल को अपने माथे से लगाएं और जब आप होलिका दहन में जाएंगे तो फिर आप इसे अपने सिर के ऊपर से 7 बार उल्टी दिशा में वार लीजिए और होलिका दहन की अग्नि में डाल दीजिए। आप देखेंगे सभी नवग्रह से जुड़ी समस्याएं आपके जीवन से खत्म हो जाएगी। बात कर लेते हैं हम दोस्तों मेरी यानी कि मकर राशि वालों की। दोस्तों इस राशि के जातकों को होलिका दहन में घी अर्पित करना चाहिए। साथ ही साथ अपने परिवार की सुरक्षा, सेहत सभी के लिए प्रार्थना करें। एक पीपल का पत्ता ले लीजिए और आधा मुट्ठी उसके ऊपर आपको काला तिल रखना चाहिए और अपनी समस्या बोल करके पत्ते को घर की पश्चिम दिशा में एक दिन पहले रख दीजिए।
जिस दिन आप होलिका दहन के लिए जाएंगे उस समय इस पत्ते को अपने ऊपर से लेकर के सात बार उल्टी दिशा में वार लीजिए और फिर होलिका की अग्नि में आपको इसे डाल देना है। ऐसा करने से आप देखेंगे आपके जीवन में ऐसे भी बहुत सारी साढ़े साती को लेकर समस्याएं आ रही है, हर प्रकार की जीवन की समस्याएं दूर होगी। आपको नज़र दोष बहुत जल्दी लगता है तो उससे भी छुटकारा मिलेगा। बात कर लेते हैं दोस्तों हम कुंभ राशि वालों की। कुंभ राशि वाले, आपको इस बार होलिका दहन में कपूर ज़रूर अर्पित करना है। आपके आर्थिक हालात अगर बिगड़े हुए हैं, कर्ज चढ़ चुका है, परेशान है, तो इनको ठीक रखने की कामना करनी है और आपको एक बड़ा पान का पत्ता ले लेना है डंडी सहित, और अपनी उम्र के वर्ष के बराबर गिन करके आपको साबुत उड़द दाल के पत्ते पर रखने हैं और फिर अपनी समस्या बोल करके इसे होलिका माता की अग्नि में अर्पित कर देना है। आप देखेंगे आपकी धन संपत्ति से जो भी जुड़ी समस्याएं हैं, जायदाद से जुड़े कोई विवाद है, किसी प्रकार का दुर्भाग्य है, व्यापार की समस्याएं हैं, करियर की समस्याएं हैं, बिजनेस है, लव रिलेशनशिप है, सभी की समस्याएं इससे ज़रूर दूर होगी। बात कर लेते हैं last but not the least mean राशि वालों की। मीन राशि वाले, आपको होलिका में अपने हाथों से लकड़ी डालनी चाहिए और जिन लोगों को संतान नहीं हो रही है, ये वो समय है जब आप संतान की सच्चे दिल से कामना करेंगे तो आपको संतान की प्राप्ति होगी और परिवार की सुख शांति के लिए ईश्वर से प्रार्थना करें। आपकी होली ज़रूर शुभ होगी। और जिन लोगों की भी राशि मीन है वो एक बड़े पान के पत्ते पर एक मुट्ठी हवन की सामग्री, एक हल्दी की गांठ, साबुत सुपारी एक और थोड़े से कपूर रखें और फिर होलिका की अग्नि की सात बार परिक्रमा करके इसे अग्नि में आप डाल दीजिए। ऐसा करने से एक तो आपके जीवन का दुर्भाग्य नष्ट होगा, आपका मन शांत होगा, सभी तरह के कष्ट आपके जीवन से दूर हो जाएंगे। तो दोस्तों बहुत ही अद्भुत होली आ रही है, बहुत ही खूबसूरत संयोगों में आ रही है। इस होली में आप जो भी उपाय करते हैं होलिका दहन में, कोई भी एक चीज़ आपको अर्पित करनी है, कुछ करें ना करें, चार पांच लौंग और दो तीन कपूर की टिक्की अपने साथ लेकर के जाइए। अगर आपके यहाँ कुछ पूजा पाठ नहीं होता और ये सब आप नहीं कर सकते, उसे लेकर के जाइए और होलिका की अग्नि में अर्पित कर दीजिए। जिन लोगों के पास में जो अब्रॉड में मुझे सुन रहे हैं होलिका दहन नहीं होता है, वो लोग गोबर के कंडे या कोई भी थोड़ा सा फायर कहीं से जला लें और उसमें ये चीज़ें अर्पित करें अपने घर में, जो उपाय मैंने बताया है। और देखिए दोस्तों किस प्रकार से इस बार आपकी समस्याएं जड़ से ज़रूर दूर हो जाएगी। सो कर लीजिए उपाय दोस्तों, खिलखिलाते रहे, मुस्कुराते रहे, खाली जाया ना जाने दें, ऐसे ही बेकार ना जाने दें। इस टाइम को ज़रूर यूज़ करें और अपने घर की, अपने मन की, अपने तन की सारी निगेटिविटी को इस बार होलिका की अग्नि में राख कर दें और फिर रंगों के साथ खेलेंगे दोस्तों होली, और फिर एक नए जोश के साथ फिर एक नई दुनिया में प्रवेश करेंगे, फिर सारी पुरानी चीज़ों को जलाकर राख करके फिर अपने जीवन में रंगों को भरेंगे। तो चलिए मिलकर करते हैं उपाय दोस्तों, खिलखिलाते रहे, मुस्कुराते रहे, अपने फ्रेंड्स, फैमिली, मम्मी पापा, भाई बहन, बच्चे अकेले नहीं करना है, सभी को इसमें इंक्लूड करें ताकि सभी लोगों के जीवन से नेगेटिविटी दूर हो और एक सुंदर दुनिया कायम हो सके। हम सभी से शेयर ज़रूर करें क्योंकि हमें नहीं पता कौन सा उपाय कब किसकी लाइफ बदल दे। So take care friends, love you all. जय माता दी, बम बम भोलेनाथ की।